हेलो गाइस वेलकम टू एंसी एट जोन बहुत सारे आस्पिरिंट्स का कहना था कि भाईया कंप्यूटर शुरू कीजिए देखते देखते बहुत ही इंपोर्टेंट ये एक पार्ट बनता जा रहा है एक्जैम्स का खास करके वंडे एक्जैम्स का बहुत सारे एक्जैम्स मे कहना था तो हम लेकर आ गए हैं कंप्यूटर से रिलेटेड सीरीज इसमें हम पढ़ेंगे कंप्यूटर के बारे में बेसिक से लेकर के वो जितने भी क्वेस्चिन्स आपके कॉंपिटिटिव एक्जैम्स में आ सकते हैं उन सारे इंफोर्मिशन को हम कवर करेंगे इस के लिए इस पर्टिगुलर सीरीज के लिए वह हमने उठाया है दिशा पब्लिकेशन तो दिशा पब्लिकेशन की बुक आती है कंप्यूटर नॉलेज इसके थुरू हम पढ़ेंगे कंप्यूटर को और काफी डीटेल वे में दिया गया है इस बुक में इन्फोर्मिशन को म में कुछ MCQs है तो उसको भी हम डिसकस करेंगे जिससे कि आपका जो तैयारी है वो और पक्की होती चली जाए तो चलिए आज से हम शुरू करेंगे दिशा पब्लिकेशन की कंप्यूटर नॉलेज और यह जितने भी एक्जाम्स आपके हैं उन सब के लिए काफी पूछा जाता है उन सब के लिए काफी रहने वाला है यह सीरीज तो शुरू करते हैं आपका काम क्या है आपका काम है कि हमारे टेलिग्राम ग्रूप पे जुड़ जाएगा और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वाट्सएप ग्रूप का लिंक भी के रात के आठ बजे तक live classes होती है धीरत सर लेते हैं तो उसकी information भी आपको वहां से मिल जाएंगी तो वहां पर पॉलिटी की classes होती है लुसेंट की classes होती है और बहुत सारी classes होती है तो आगे बढ़ने से पहले पहला chapter discuss करने से पहले हम कुछ यहां पर चीजे देखेंगे औ आपको इस series में कितने chapters आपको पढ़ने मिलेंगे साथी साथ कौन सी exams में कितना वेटेज रखता है computer सबसे पहले हमें यह information होनी चाहिए हमारे पास तो इसको हम सबसे पहले discuss करते हैं उसके बाद हम अपना chapter शुरू करेंगे तो दीकिए क्या क्या contents है इस chapter में तो सबसे पहला जो chapter हमारे सामने है वो दीकिए fundamentals of computer ठीक है सबसे पहले आज हम पढ़ेंगे fundamentals of computer उसके बाद next video में हम पढ़ेंगे components of computer system तो fundamentals of computer में क्या-क्या होगा तो जितने भी basic चीजे होती है जितने भी basic terms होते है related to computer ठीक है जैसे storage क्य होता है राम क्या होता है और बलाबला वो सब हम पढ़ेंगे आज के इस चाप्टर में साथ साथ थर्ड वीडियो में हम पढ़ेंगे memory organization उसके बाद computer software फिर computer hardware फिर database management system ठीक है यह सब कुछ आपको देखने को मिलेगा उसके बाद computer networks आपको है बहुत सारे अब्रिवेशन पूछ देता है CPU का अब्रिवेशन बता दो और बहुत सारे अब्रिवेशन पूछे जाते हैं कभी कभी तो दो पूछ दिये जाते हैं साधी साथ उसके बाद ग्लोजरी आ गई देन technology and terms used in internet banking ठीक है इंटरनेट banking जो कि काफी आजकल डिजिटल इंडिया डिजिटल इंडिया हो रहा है तारो तरफ तो यह चैप्टर काफी आपके लिए important बन जाता है उसके बाद जो लास्ट चैप्टर होगा वह होगा current information and development in IT fields अब हम बात कर लेते हैं कि कॉल्स exams में कितना weightage रखता है मतलब यह एक आप कह सकते हैं कि अनुमानित यहां पर data दिया गया है ज़र नहीं है कि exactly इतना ही analysis है तो इस पर आप trust कर सकते हो ठीक है तो देखिए इस भी एक clerk की अगर बात की जाए तो इस भी एक clerk में number of questions 20 होते है related to computers और total marks भी 20 होते हैं इस भी associates banklers की बात की जाए तो 20 20 यानि 20 questions and 20 numbers के IBPS clerk में यह 40 number का पुछा जाता है IBS PO में 20 number का weightage रखता है IBPS specialist officers में 50 questions होते हैं और 75 marks के होते हैं यानि की date number का एक question then SBI bank PO की अगर बात की जाए तो 15 यहाँ पर लिखा है जैसे कि मैंने बता है में vary कर सकता है ठीक है तो exactly इतना नहीं जर्णी की इतना ही 15 लिखा है तो 15 पूछा जाए हो सकता है कम पूछते है या हो सकता है जादा पूछते तो लेकिन आसपास इसी के रहेगा then SBI and Associates bank की अगर बात करें तो 15 में vary ठीक है then regional rural banks यान की ग्रामीन बैंक में भी पूछा जाता है 40 questions 20 number के उसके बाद officer scale 1 में regional rural bank officer scale 2 में officer scale 3 में RBI assistant में national insurance company assistant exams में सब में ये computer पूछा जाता है तो बहुत ही beneficial रहने वाला है अगर आप इन exams का preparation कर रहे हो या फिर किसी और exam का preparation कर रहे हो जहाँ पर computer पूछा जाता है clear है चलिए तो आज हम अब शुरू करते हैं हमारा सबसे पहला chapter which is fundamentals of computer okay so let's begin देखिए सबसे पहले यहां पर बात करें तो लिखा है सबसे उपर अगर आप देखे थोड़ा ठीक से तो आपको दिख जाएगा C O M P U T E R यानि की computer computer C for commonly, O for oriented, M for machine, P for particularly, U for used, T for trade, E for education and R for research तो इससे computer का पूरा नाम क्या बनता है देखिए commonly oriented machine particularly used for trade, education and research तो यहां से हमें पता चल गया computer का abbreviation clear है तो अगर exams में पूछ दे कि in the word computer P stands for what है ना ऐसा question पूर सकता है P stands for what या फिर U stands for what या फिर R stands for what तो आपको computer का full name याद रहेगा commonly oriented machine particularly used for trade, education and research तो आप बता दीजेगा कि P का मतलब particularly है, R का मतलब research है, C का मतलब commonly है clear है तो यह बात याद रखेगा चलिए अब हम chapter को आगे बढ़ाते हैं तो यह हम पूरा नहीं पड़ेंगे हम सार समझ लेते हैं कि इसके कहने का मतलब क्या है तो अगर हम बात करें आज के जमाने की अगर आज के एरा की बात करें तो ऐसा कुछ भी काम नहीं है ऐसी कोई activity नहीं है जिसे बिना computer के हम achieve कर सक के छोटे मोटे काम तो हम कर लेंगे लेकिन ऐसे जो complex works है ठीक है उसको बिना computer के करना सोचना भी ऐसा लगता है कि पाप हो जाता है है तो computer क्या हो चुका है computer एक multi-purpose tool बन चुका है आज के जमाने के लिए ठीक है we are breathing in the computer age and gradually computer has become such a desire necessity of life that is that it is difficult to imagine life without it है ना आज कल हम सोच भी नहीं सकते बिना computer के ठीक है हमसे हमारा phone आदे गंटी के लिए दूर हो जाता है तो हम ऐसा अंग्रियस हो जाते है कि ये क्या हो गया मेरा phone कहा है मुझे phone चाहिए मुझे ये करना है वो करना है तो बिना computer के आज क लाइफ को सोचना काफी difficult है imagine भी नहीं कर सकते हैं तो अब बात करते हैं concept of computers की concept of computers कि माफ कीजेगा अगर हम computer को अगर bookish definition की बात करें कि computer का मतलब क्या होता है तो computer एक advanced electronic device है ठीक है जो कि आपको books में ऐसा देखने को मिलता है लिखा हुआ रहता है कि computer एक advanced electronic device है जो कि raw data को लेता है as a input और उसे process करता है और final data आपको देता है जिसे हम कहते है output ठीक है तो बिल्कुल एक industry में जैसा होता है कि raw material को हम डालते है machine में और उसकी processing करते हैं और final हमें मिलता है output तो बिल्कुल उसी pattern पे काम करता है हमारा computer जैसे एक example हम ले सकते है कि textile industry sorry textile industry में क्या है कि आप raw material को डालते हो यानि कि जैसे cotton हो ठीक है fabrics हो गया sorry cotton से आप fabrics बनाते हो दिन उसको process करते हो और finally आपका cloth त्यार होता है तो same pattern पे काम करता है हमारा computer सबसे पहले raw material raw data को हम as input डालते हैं then cpu या control unit क्या सकते हैं उसको क्या करता है process करता है process करता है और finally हमें output देता है ठीक है और प्रोसेस कैसा करता है तो process जो होता है under the control of set of instructions होते हैं जो already feeded होता है computer में ठीक है और then उसे क्या करते हैं उसको final हमें output मिल जाता है चलिए तो यहां पर अगर आप देखे तो आपको एक structure दिख रहा है जहां पर इस process को दिखाया गया है अब इसी computer system किस तरीके से काम करता है input डालते हैं then CPU और a set of instructions क्या करता है इसे a set of instructions called program जो होता है वो इसे process करता है RAM में then हमें finally output मिलता है और जिसे हम storage में रखते हैं clear है चलिए अब बात करते हैं कि computer के working को समझने के लिए इससे related कुछ terms होते है उसे समझना बहुत जरूरी हो जाता है तो जैसे data हो गया processing हो गया information हो गया इन सब का मतलब क्या है तो चलिए सबसे पहले इसको discuss कर लेते है data का मतलब क्या है data होता है एक collection of basic facts and figures without any sequence है न कोई भी basic fact हो गया या कोई भी figure हो गया जिसमें कुछ sequence नहीं है कुछ मतलब नहीं है लेकिन फिर भी वो data कहलाएगा for example मैं आपके पास आया और मैंने आपको बोला 10 15 2 तो मैंने आपको यह numbers बता दिया आपके सामने कुछ मतलब है इस number का कुछ मतलब नहीं है कि मैं क्या कहना चाहा रहा हूं या फिर यह 10 15 12 क्या है लेकिन यह कुछ नहीं है लेकिन data तो फिर भी है है ना raw data तो यह फिर भी है तो same data इसी को कहते है कि data कुछ भी हो सकता है fact हो सकता है या figure हो सकता है जिसका कुछ sequence नहीं होगा जिसका कुछ मतलब नहीं होगा उस time उस time पे उस point of time ठीक है लेकिन वो क्या कहलाएगा फिर भी data कहलाएगा for example मैंने आपको किसी people का नाम बता दिय किसी employee नाम बता दिया कई number बता दिया कोई fact बता दिया तो यह सब क्या कहलाता है data कहलाता है clear है चलिए आप अभी हमेशा कभी कभी सुनते हो यह गाना कि डेटा चोरी हो गया डेटा चोरी हो गया गूगल डेटा चोरी कर रहे है तो फेस्बुक डेटा चोरी कर रहे है वह सब डेटा चोरी कर रहे है इसका मतलब क्या है वह कौन सा डेटा चोरी कर रहे है आपके पैसे तो नहीं च इसब के आपके बारे में डेटा करता है तो इसी को हम डेटा कहते हैं किसी का नाम कोई नंबर कोई fact कुछ भी यह सारा data कहलेगा clear है चलिए आगे है processing किसे कहते हैं तो अब बात कर लेते हैं processing की data हमने देख लिया अब है processing processing जैसे नाम से ही पता चल रहा है कि यह कुछ process होगा है तो दिखें it is the set of instructions given by user to the related data that was collected earlier to output meaningful information तो कुछ essay instructions जो की उन data को दिये जाते हैं जो की पहले से collected होते हैं इन data इनका कोई मतलब नहीं था लेकिन इनको कुछ instructions इनको कुछ specific programs में डाल करके क्या किया जाता है output बनाने की कोशिश की जाती है meaningful information इन से निकालने की data से निकालने की process की जाती है उसी process को हम कहते है processing ठीक है दो people का नाम बता दिया, राम and शाम, तो इसका मतलब कुछ नहीं, 10, 15 राम, शाम, अब क्या है, राम की उमर 10 है, या शाम की उमर 10 है, या फिर राम के पास 10 रुपए हैं, या राम के पास 15 रुपए हैं, तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन डेटा जब था raw form में तो कुछ मतलब नहीं बन रहा था लेकिन जब processing की गई तो इसका मतलब सामने निकल के आया तो basic जितने भी calculations करनी होती है या comparison करना होता है या decision लेना होता है regarding that data ये काम कहलाता है processing और ये कौन करता है computer करता है ठीक है क्योंकि computer में already कुछ क्या होता है उसमें फीडेड होता है क्या प्रोग्राम फीडेड होता है जिसके basis पर ये काम होता है clear है चलिए अब बात करते हैं information की तो information की अगर बात की जाए तो information जो होता है वो end point होता है output का यानि कि सबसे पहले data collect किया गया देन उसकी processing की गई और final जो information हमारे सामने निकल के आया final output जिसका कुछ मतलब बनता है वह meaningful output कहलाया information clear है तो I hope आपको इतना समझ में आ गया होगा अब आगे बढ़ते हैं आगे है characteristics of computer computer की characteristics क्या क्या होती है इसकी विशेष्टाएं क्या क्या है तो computer की जो major characteristics है उसके बारे में हम यहाँ पे discuss करेंगे सबसे पहला जो characteristics होता है वो speed का characteristics होता है अगर हम compare करें इंस सब्सक्तान के speed की और computer के speed की तो computer का जो speed है वो हम compare ही नहीं कर सकते इतना ज्यादा speed है fast speed है किसका computer का एक powerful computer जो होता है वो capable होता है about 3 million calculation per second करने में can you imagine 3 million calculation per second हमें अगर एक basic सा calculation करने को दिया जाए तो कम से कम अगर हम एक normal इंसान है अगर हम अपने आपको mathematician ना माने तो normally हमें 5 से 6 से केंड तो लगी जाएंगे एक basic या फिर कम से कम 2 से केंड तो लगी जाएंगे है ना basic calculation करने में लेकिन यह जो computer है वो कितने से complex से complex जो calculation है वो 3 million per second कर सकता है तो सोचिए इसकी speed कितनी है तो सबसे पहली विशेश्ता तो यह होगा कि बहुत ही जादा तेज होता है computer देन दूसरी जो इसकी खासियत है वो है accuracy हम तो गलत कर भी सकते हैं हम fumble कर भी सकते हैं है ना हम गलत output द बिल्कुल accurate देगा अगर सिर्फ एक यहां पर शर्त है एक condition है कि अगर उसमें जो program feed है वो गलत नहीं हो या फिर उसको जो data दिया जा रहा है computer को वो गलत नहीं होना चाहिए बाकि computer अपना काम बिल्कुल है accuracy के साथ करता है clear है तो computer's accuracy is consistently high if there are errors they are due to errors in instructions given by the programmer तो बात समझिए कि computer का भी गलत नहीं होता है उसका जो programmer है वो गलत होगा अगर computer से जो आउटपूट निकला है वो गलत निकला है तो गलत कौन होगा computer नहीं होगा मेरत कौन होगा programmer होता है as long as the data is reliable जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि डेटा अगर उसको सही दिया जा रहा है तो उसका output बिलकुल reliable निकलेगा अगर डेटा ही गलत दिया जा रहा है यानि कि computer को बताया ही गलत जा रहा है तो वह calculate भी तो गलत ही करेगा ना clear है चलिए फोर्थ है memory या storage capacity हम इनसान भूलने के बहुत ही शौकीन होते हैं चीजों को बहुत जल्दी भूलना हमारी फितरत है लेकिन जो computers है उनमें storage और memory power बहुत ही जादा हाई होती है तो computer बहुत ही बहुत ही जादा volume में store कर सकता है चीजों को और बहुत इंफिनिटी के लिए store कर सकता है ठीक है और समय परने पर वो data आपको दे देता है उसके बाद अगर हम बात करें versatility की अगर हम कहते हैं कि यह कितना versatile है तो computer जादा versatile कौन है computer एक time पर बहुत सारे काम कर रहा होता है multitask कर रहा होता है ठीक है तो computer एक time पर बहुत सारे कामों को कर सकता है यह accept कर सकता है information को बहुत सारे inputs को ले सकता है साथी साथ उसे same time पर output भी दे रहा होता है ठीक है अगर हम easy language में बात करें तो हम जब laptop पर काम कर रहे होते हैं तो एक time पर हम song भी YouTube एक window में खोल के बैठे होते हैं और गाने सुन रहे होते हैं एक पर हम PPT बना रहे होते हैं दूसरे पर हम Facebook खोल के बैठे होते हैं तीसरे पर WhatsApp खोल के बैठे होते हैं तो बहुत सारे एक time पर बहुत सारे काम कर रहे होते हैं यह एक normal अभी modern example है आपके स automation की अगर बात करें तो एक बार instructions आप फिड कर दीजिए computer में और उसके बाद ये खुद कर लेगा अपना काम, आपकी जरुदत इसको नहीं पड़ेगी, हाँ ना? अगर इंसान की बात करें, तो हमें जब कभी problem समझ में नहीं आती है, maths की, तो हम teacher से पूछते हैं तो उस time पर हमें समझ में आ जाता है, next time पर हम फिर से भूल जाते हैं, तो हमें फिर से teacher की जरुरत पड़ती है, यानि कि teacher, here teacher is the programmer, ठीक है? और हम क्या है computer, तो इंसान रूपी जो computer है, उससे बार-बार programmer की जरुरत पड़ती है, लेकिन जो artificial computers है, ठीक है? उनको programmer की जरुरत बार-बार नहीं पड़ती है, एक बार आपने कुछ speed कर दिया, उसके बाद ये अपना काम automatically कर लेगा, तो automation इसका एक feature है, ठीक है? एक characteristics है computer का, उसके बाद अगर बात हम करें, तो diligence आता है, diligence का मतलब क्या होता है? कि diligence का मतलब है कि distract नहीं होना, या laziness नहीं आना किसी के अंदर, अगर आप काफी focused है, और अपना काम बिलकुल ही focus के साथ करते हैं, और कभी भी आपमें सुस्ती नहीं आती, आप कभी उबासी नहीं लेते पढ़ाई करते हुए, आपको नींद नहीं आती, तो कहा जाएगा कि आप काफी diligence किस्म के इंसान हो, तो computer बिलकुल diligence होता है, a computer will never fail to perform its task due to distraction or laziness, हम पढ़ रहे होते हैं, तो हमारे दिमाग में बहुत सारी बाते पढ़ाई के टाइम पे ही आती है, लेकिन computer ऐसा बिलकुल नहीं है, computer जब अपना काम कर रहा होता है, तो बिलकुल focused होता है, ज तो आप सुनते हैं न कभी-कभी, जब कोई इंसान ऐसा दिन भर पढ़ रहा होता है, 12 गंटे, 13 गंटे, 18 गंटे, तो सामने वाला क्या बोलता है, भाई तू computer रहे क्या, तो इसका मतलब क्या है, computer को नींद नहीं आती है, लेकिन इंसान को आती है, clear है, चलिए, तो diligence एक characteristics ह एक computer का, उसके बाद है convenience, convenience की बात करें, तो computer जो है, usually easy to access होते हैं, मतलब इनको असानी से access किया जा सकता है, और इसे इन्हें allow किया जा सकता है कि information find करने के लिए, ठीक है, without any difficulty, ठीक है, तो आराम से operate आप कर सकते हैं, then flexibility की अगर बात करें, तो computers का जो use है, वो entertainment के लिए हो सक सकता है, business purpose के लिए हो सकता है, उसके अलावा, अलग-अलग field में different, जितने भी काम है, उन सब में किया जा सकता है, उनके goals को achieve करने के लिए, ठीक है, तो एक computer पे basically सारे काम होते हैं, ठीक है, तो यह कहा जाता है, flexibility, तो यहां तक हमने क्या पढ़ा, characteristics of computers, I hope आपको समझ में आ versatility की, automation की, diligence की, convenience की, and flexibility की, तो इतने सारे यहां पे क्या है, characteristics है, अब हम बात कर लेते हैं, goals of computers की, ठीक है, goals क्या है, computer को बनाने के पीछे, मतलब उद्धिश्य क्या है, तो सबसे पहला जो goal है, computer का, वो है, problem solving techniques using the computer, ठीक है, तो problem solving technique, using the computer, जो problems है, उसको solve करना, उसके बाद, analysis of complex problems, and the synthesis of solution, जितने complex से complex problems है, उनको analyze करता है, computer, और, finally हमें solution provide करता है, तो यह भी objective है, यह भी goal है, computer का, उसके बाद है, comprehension of modern software, engineering principles, ठीक है, comprehend करता है, किसी को modern software, engineering principles को, then, यह सब आपको examinations में नहीं पूछे जाएंगे, competitive examinations में, यह सब हम basic चीज़ें पढ़ रहे हैं, तो हम सब कुछ पढ़ते हुए चल रहे हैं, ठीक है, तो bore मत होईएगा, अगर आपको bore यत लग रहे होगी, तो थोड़ा सा forward करीजेगा, ठीक है कि यह सब आपको पूछे नहीं जाएंगे, लेकिन information काफी जरूरी होता है, अगर आपको basics पता होगा computer के बारे में, तो कुछ भी questions आजाए exam में, आप उसको tackle कर लोगे, उसके बाद है, a vast breadth and depth of knowledge in the discipline of computer science, computer science में excel करने के लिए एक vast depth होना चाहिए knowledge का, ठीक है, तो यह भी एक गोल है, computer काफी knowledgeable होता है, ठीक है, और एक discipline होता है computer science में, then अब बात करें computer capabilities की, तो वैसे तो हमने features में पढ़ी लिया था computer के capability के बारे में, लेकिन यहाँ पे दिया हुआ है, तो हम एक बार फिर से एक बस summarize कर लेते हैं इसको, तो computer के capabilities की बात की जाए, तो other machines की तरह, एक computer जो होता है, इसको भी direction की जरौत पड़ती है, computer खुदी काम नहीं कर सकता है, क्योंकि जितने भी machines है, they are operated by human being, तो computer को भी चलाने के लिए इंसान की जरौत पड़ती है, वाले computer कितना भी ज़्यादा बोले कि हाँ, मैं बहुत accurate हुम है, मेरे में बहुत speed है, लेकिन जब तक उसको program नहीं करेगा, that cannot be worked, तो उसी तरीके से यहाँ पर है, कि जितने भी machine है, उसी के तरह computer को भी direction की जरौत पड़ती है, और controlling की जरौत पड़ती है, तो उसे control और direct कौन करता है, एक इंसान करता है, ठीक है, तो successfully work जबी कर सकता है, computer जब कोई इंसान उसको operate करे, उसको program क करे, तो इसके लिए उसको program की जरौत पड़ती है, ठीक है, जो prepare करता है, और store करता है, computer के memory में, और यह काम करता है, इंसान करता है, ठीक है, computer जो होता है, वो कुछ नहीं जानता है, यहाँ पर एक line देखे, काफी interesting line है, the computer knows absolutely nothing, computer कुछ नहीं जानता है, जो कुछ भी वो जा होता है, वो कर रहा होता है, वो सब किसका दिमाग होता है, इंसान का दिमाग होता है, clear, तो computer कुछ नहीं जानता है, programmer सब कुछ जानता है, अब दीखे, not even how to accept or reject data, computer को यह भी नहीं पता होता है कि कैसे data को accept करे और कैसे इसको reject करे, even the most sophisticated computer, no matter how capable it is, must be told what to do, ठीक है, तो चाह लीजे, उससे कुछ नहीं पता होता है, उससे पता कौन करवाता है, इंसान उसका programmer, ठीक है, चलिए, अब दिखिए, capabilities और जो इसके limitations है, इसको अगर recognize जब तक नहीं किया जाए, यह useful नहीं हो पाता है, और उसको अच्छे से समझा नहीं जा सकता है, अब आगे बात कर लेत हैं कि, computers जो है, वो repetitive काम करने में काफी सक्षम होता है, यानि कि एक ही काम को हजार बार कर सकता है, और बीना बोर हुए कर सकता है, clear है, एक ही विंडो को खोल रहे हैं बंद कर रहे हैं उसको हजार बार करिए लाख बार करिए कंप्यूटर को कोई फर्क नहीं पड़ता अगर आप किसी चलिए एक एक्जामपल लेते हैं काफी इंट्रेस्टिंग आप अपने डॉगी के साथ खेल रहे हैं और हम तो कुट्ता ही ब अँज़ाब को तब ही बोलता होगा मनी मन्म कि यह क्या कर वारे मालिक जब आपको फैक नहीं है तो मगवाते की ओओ ठीक है लेकिन कंप्यूटर ऐसा बिल्कुल नहीं बोलेगा कंप्यूटर का क्या है कि आप उसको हजार बार काम करवा लीजे एक ही काम कर वालीजे लाख अखबार करवाली उसको कुछ फर्क नहीं पड़ता है वो करता जाएगा बीना सोय हुए बीना इरिटेट हुए हुए ठीक है तो रिपिटेटिव काम करने में काफी सक्षम होता है तो यह इसकी capability है उसके बाद computer जो है वह information को process कर सकता है extremely rapid rates के साथ बहुत ही fastly कर सकता है ठीक है उसके अलावा computer जो है वो calculations को काफी तेजी में कर सकता है बिना फेल हुए और बिल्कुल ही काफी क्या कर सकता है बिना फेल हुए कर सकता है और accurately कर सकता है तो यह सब हम पढ़ चुके हैं already तो इस पे हम time waste नहीं करेंगे चलिए अब आगे सीधा बढ़ते हैं history of the development of computers पे आते हैं शुरुवात कैसे हो ही computer की तो अगर हम बिल्कुल शुरू में चले जाएं तो तब कोई भी computer नहीं हुआ करता था याद रखिएगा in the beginning there were no computers तो add करने के लिए या subtract करने के लिए जो इंसान थे वो क्या यूज किया करते थे fingers का use करते थे और toes का use करते थे ठीक है तो अभी भी है जब हम बच्पन में थे तो हमें तो सिखा जाए से finger पर counting करना सिखा जाता था एक दो तीन चार पांच लिए अपने fingers का use क्या करते थे साथी साथ टोस का use क्या करते थे अब देखिए जो आपने नाम सुना होगा abacus is known to be first mechanical calculating device तो एक्जाम में अगर आपसे पूछ दिया जाए कि सबसे पहला mechanical calculating device यानि की यांत्रिक calculating यंत्र आप कैसा सकते हैं ठीके हिंदी में तो वो कौन सा था तो वो abacus था जिस पे जोड़ने और घटाने का काम किया करते थे तो सबसे पहला कौन था mechanical device for calculations वो था abacus याद रखिएगा very very important उसके बाद the main purpose of abacus was the additional and subtraction subtraction could be performed quickly अब देखिए ये जो ये था abacus बनने से क्या हुआ fingers पे जो हम add और subtract करते थे उससे काफी तेजी में होने लगा abacus पे ठीक है और abacus का जो develop किया था abacus को वो किस ने किया था तो Egyptians ने किया था 10th century में abacus को develop किस ने किया था Egyptians ने किया था 10th century BC में किया था लेकिन फाइनली जो structure दिया गया abacus को finally वो 12th century में दिया गया ठीक है फिर से मैं बता देता हूं तो देखिए abacus वैसे तो 10th century में बना चुके थे कौन Egyptians लेकिन इसको जो final structure मिला वो 12th century में मिला और 12th century AD में मिला और किसके द्वारा मिला तो चाइनीज educationist के द्वारा यानि कि जो चाइना के सिक्षावीद थे उनके द्वारा इसे finally structure दिया गया abacus कैसे बना था तो abacus बना हुआ था एक frame था जिसमें rods लगे हुए थे और rods fitted थे वो frame के दोनों तरफ और rods पे round beads लगे थे तो अगर आपने देखा है abacus को तो आपको पता होगा कि कैसा वो बना हुआ था तो वैसे तो यहां पे picture मैं नहीं ले पाया लेकिन कुछ इस तर इसा गोल गोल बीड लगा हुआ था जिससे सब्ट्रेक्शन और एडिशन वगरा का काम होता है था तो मेरी ड्राइंग बहुत गंदी है इस पर मज जाईएगा ठीक है तो आप Google कर लिजेगा abacus का image आपको idea लग जाएगा clear है चलिए अब बात करते हैं नैपियर की तो नै वो किस ने invent किया तो जॉन नैपियर ने किया नैपियर ने जो बोन का यूज किया रॉड के लिए यूज किया for counting purpose where the numbers were printed on them तो जैसा कि हमने देखा सबसे पहले जो abacus था उसमें क्या लगा हुआ था उसमें रॉड लगे हुए थे और रॉड के उपर beads लगे हुए थे जिससे हम क्या करते थे जोडने और घटाने का काम करते थे लेकिन नैपियर ने किया किया उन्होंने कहा कि यह beads नहीं रहेगा आप सीधे रॉड लगा और रॉड पे जैसा inscription होता है न उस पे numbers खुदे हुए थे वह जो bone का यूज किया उस पे number क्या थे पहले से printed थे याद रखिएगा इसमें beads हटा दिया और वह जो bones उन्होंने लगा है न तो bones पे वह already printed था तो हम कहा सकते कि माली जी यह bone है तो इस पे एक दो ऐ इंचार ठीक है with the help of these rods one could do addition, subtraction, multiplication and division speedly तो नेपियर्स के bones से क्या हो सकता था अब जोड घटाओ गुना भाग यह सब आसानी से तेजी से हो सकता था clear है चलिए अब बात करते है पास्कल्स calculator from sorry पास्कल्स calculator called pascaline तो अभी तक हमने क्या देखा उपर हमने देखा कि abacus सबसे पहले 10th century में Egyptian ने invent किया था लेकिन finally structure जो मिला इसको 12th century AD में मिला किसके दौरा तो Chinese educationist के दौरा मिला उसके बाद नेपियर्स bone लगाया किसमे abacus में अब beads खतम हो गया पहले तो beads थे लेकिन आब beads को खतम करके उन्होंने bones का use किया और bones पे numbers already printed थे जिससे addition subtraction वगरा होता था उसके बाद pascal आते हैं pascal calculator called pascaline लेकर आते हैं अब इन्होंने calculator बनाया इयर 1642 की बाद है blaze pascal जो की एक french scientist थे इन्होंने invent किया एक adding machine को जिसका नाम इन्होंने रखा pascal's calculator ठीक है adding machine था याद रखिएगा adding machine था 1642 में blaze pascal ने जो french scientist थे इन्होंने एक machine का आविशकार किया जिसका नाम इन्होंने दिया pascal's calculator के लिए रहे है which represent the position of digit with the help of gears in it और इस calculator में gears लगे हुए थे जो बताता था numbers के position को और इस machine के through क्या हो सकता था computer engineering और calculator felt to be great commercial success अच्छा देखिए यह जो बना तो दिया इन्होंने लेकिन क्या हो गया यह calculator क्या हो गया fail हो गया ठीक है ज्यादा मतलब चल नहीं पाया ठीक है useful ज्यादा हो नहीं पाया अब हम आगे बात कर लेते हैं Lebanese calculator की तो यहां तक हमें समझ में आ गया अब हम बात करते हैं Lebanese calculator की चलिए Lebanese जो थे वो successfully introduced as a calculator on to the market in the year 1646 में क्या हुआ Lebanese successfully introduced किया गया market में as a calculator clear है और यह जो design किया गया था further design किया गया 1673 में यानि कि 1673 में इसमें कुछ और designs इसको अच्छे design किया गया लेकिन यह 1694 तक का time लग गया इसको बिलकुल complete करने में तो याद रखिएगा इसका process 1646 में इसको introduce कर दिया गया लेकिन और सारे इसमें addition किया जैसे होता है ना नयना features आते रहते हैं machines में वैसे इस calculator में नयना features add किये गया 1673 में लेकिन finally जो complete होते होते हैं time लग गया यह 1694 इस वी तक आ गया ठीक है यह जो calculator था यह क्या क्या कर सकता था काम यह basic mathematical operations कर सकता था जैसे additions, subtraction, multiplication, division ठीक है wheels were placed at right angles which could be displaced by a special stepping mechanism इसमें कुछ क्या लगे हुए थे इसमें wheels लगे हुए थे इस calculator में जो की special stepping mechanism के through क्या किये जा सकते थे डिस्प्लेस किये जा सकते थे तो इस तरीके से काम करता था lebanese calculator clear है अब हम बात करते है analytical engine the first computer की analytical engine the first fully automatic calculating machine was constructed by British computing pioneer Charles Babbage ठीक है यह काफी important है हमारे examination point of view से सबसे पहला computer यहां पे अब बात हो रही है उससे पहले तो calculators थे ठीक है computer उसको term हमने नहीं दिया था लेकिन अब जो calculator बना ना उससे हमने नाम दे दिया computer यह हलां कि calculating machine ही था लेकिन fully automatic था और इसको किस ने बनाया था तो इसको बनाया था जो ब्रिटीश के computer pioneer है Charles Babbage जिनने क्या कहा जाता है क्या कहा जाता है बिल्कुल सही father of father of computers ठीक है तो Charles Babbage ने इसका आविशकार किया कब किया तो 1791 से 1871 तक किया clear है who first conceived the idea of an advanced calculating machine to calculate and print mathematical table in 1812 इन्हें सबसे पहले idea आया कि क्यों ना ऐसा advanced calculating machine बनाया जाए जो की mathematical operations को print भी करें इनके table को clear और calculate भी करें तो इन्हों ने यह analytical engine बनाया analytical engine की अगर बात करें तो यह क्या करता था इसमें incorporate किया गया था mathematical logic unit यानि कि ALU इसमें डाला गया था control करने के लिए इसको ठीक है ओके साथी साथ इसमें memory भी integrated थी यानि कि देखिए बिलकुल आज के computer आज का जो computer है बिलकुल इसी concept पर है आज भी ALU है आज भी storage के लिए memory है RAM है ठीक है यह सब है operations के लिए program के लिए तो बिलकुल इसी तो हम कह सकते हैं कि जो analytical engine था वो बिलकुल पहला computer था ओके making it the first design for general purpose computer that could be described in modern terms as Turing complete तो हमें समझ में आ गया कि सबसे पहला computer क्या है तो चलिए इस से हमें क्या समझ में आ है सबसे पहला computer analytical engine बनाया किसने आविशकार किया चार्स बैबेज ने कहां के थे ब्रिटीश के थे और इन्हें क्या कहा जाता है father of computers clear है तो इतना याद रखिएगा काफी यहां से question बनते हैं अब हम बात कर लेते हैं five generations of computers की clear है चलिए एक एक करके देखते हैं five generations of computers चलिए सबसे पहले बात करते हैं first generation of computers की जो की 1942 से 1955 तक था तो beginning of commercial computer जो है यह कहां से शुरुआत हो गई commercial computers कहां से आने लग गया है तो यूनिवैक से आने लगया यूनिवैक का मतलब क्या है universal automatic computer याद रखिएगा आपसे abbreviation में यह पूछ दिया जाता है यूनिवैक का मतलब क्या है universal automatic computer first generation computers यूज जो होते थे वह 1942 से 1955 के बीच में होते थे और वह कैसे बने हुए थे तो वह based थे vacuum tubes पे example of first generation computer जो है वह है एनिवैक और यूनिवैक वन क्लियर है काफी important नाम है इनको याद रखिएगा तो पहला जो first generation computer था वह किस पे based था vacuum tubes के उपर based था ठीक है vacuum tubes के आते तो vacuum tubes जो थे electronic component हुआ करते थे only electronic component available during those days तो 1942 से 1955 के बीच में कुछ चीप कुछ circuit वगर नहीं आये थे सिर्फ इसी का use किया जा सकता था vacuum tubes का तो इसी को इस्तेमाल करके first generation computer बनाया गया और इसका example क्या है एनिवाक एंड यूनिवाक 1 clear है very very important vacuum tubes हमने पता कर लिया कि सिर्फ इकलौता electronic component इस्तेमाल में लाया जा सकता था उस पर देन वैक्यूम ट्यूब जो था वो मेड कैसे बना था तो वैक्यूम ट्यूब्स टेक्नालोजी मेड पॉसिबल टू मेक electronic digital computers वैक्यूम ट्यूब्स ही था जो की digital computers का सपना साकार कर सकता था अब देखिए यह जो कितने तेज थे कितनी स्पीड थी इसमें तो डीज computers could calculate data in millisecond तो millisecond में यह calculate कर सकते थे डेटा उसको अब आगे बढ़ते हैं बात करते हैं इसके disadvantage की फॉस्ट जनेरेशन कंप्यूटर का disadvantage क्या था बना तो दिया हमने advantage तो देख लिया लेकिन यह जो थे size में काफी बड़े हुआ करते थे large size के एक रूम के बराबर जितना भी हुआ करते थे computers they consumed a large amount of energy इन में energy भी बहुत लगती थी नॉन पॉर्टेबल होते थे यानि कि एक जगह से दूसरे जगह आप बिलकुल उठाके नहीं ले जा सकते थे ठीक है आपको ट्रक मंगवाना पड़ जाता था लिमिटेड कॉमर्शियल यूज कॉमर्शियल यूज में लिमिटेड ही यूज हो पाता था वेरी स्लोव स्पीड थी इसकी यूजड जो था लैंगवेज यूजड मशीन लैंगवेज ओनली था और चलिए स्टोरेज की जो चमता थी वो काफी कम थी ठीक है बहुत कम स्टोर कर पाता था तो यह डिस अड्वांटिस था अब बात करते हैं सेकंड जेनरेशन कंप्यूटर की तो देखा हमने 1942 से लेकर कि 1955 तक फर्स्ट जेनरेशन कंप्यूटर था और उसका एक्जाम्पल क्या था इनिवैक एंड यूनिवैक वन अब बात करते हैं सेकंड जेनरेशन कंप्यूटर की तो पहले जेनरेशन में यूज किया गया था वैक्यूम ट्यूब्स को सेकंड में यूज किया गया ट्रांजिस्टर को अब देखें ट्रांजिस्टर आ चुका था तब तक ठीक है और कंप्यूटर का साइज यो था वसप्यूटर्स टेक्रीशटpected पहले फिर्स्ट जेनरे maior के मुकाबले इसका साइज अब क्रीज हो गया 2nd generation का क्योंकि वेक्यूम ट्यूब्स को हमने रिप्लेस कर दिया ट्रांजिस्टर के साथ वैक्यूम ट्यूब्स का अब हम इस्तेमाल नहीं करना पड़ता ठाथा क्योंकि हमने खोज लिया था ट्रांजिस्टर को इग्जाम्पल की अगर बात करें second generation computer की तो IBM 7094 series, IBM 1400 series and CDC 164 ये कुछ examples आपके second generation computers के क्लियर है, advantage की बात करें second generation computer की तो पहले के मुकाबले ये काफ़े smaller हो गये थे smaller in size as compared to the first generation computer, उसके बाद used less energy use करते थे और गरम नहीं होते थे जल्दी, ठीक है, उसके अलाबा better speed थी इसमें और data को microseconds में अब ये calculate कर सकते थे, first generation computer millisecond में कर सकते थे, लेकिन ये जो second generation computer है, ये अब कैसे कर सकता था, microsecond में calculate कर सकता था, तो देखिए, पहले से क्या हो रहा है, काफी improvement हो रहा है, हर features में, उसके लाबा used faster peripherals like tape drives, magnetic disk, printer, इन सब का इस्तेमाल अब इसमें किया जा सकता था, printer का, magnetic disk का, इन सब का इस्तेमाल अब इसमें किया जा सकता था, उसके लाबा used assembly language instead of machine language, अब machine language के जगा किसका इस्तेमाल होने लग गया था, assembly language का, उसके लाबा disadvantage की बात करें, तो cooling system was required, अभी cooling system नहीं आया था इसमें, घरम तो अभी भी होते थे, cooling system नहीं था, उसके लाबा constant maintenance was required, समय समय पे, maintenance, इसको maintain करना पड़ता था, maintenance कराना पड़ता था, उसके लाबा only used for specific purposes, कुछ ही काम के लिए use किया जा सकता था, उसके लाबा costly and not versatile, costly भी था और versatile भी नहीं था, आज के computer की तरह, तो यह हमने देख लिया, second generation computer, तो देखा, first देख लिया, second देख लिया, एक बार revise कर लेते हैं, second generation आया था, 1955 से 1964 के बीच में, और इसका example, क्योंकि इसमें अब vacuum tubes के जगा पे transistor का इस्तेमाल होने लग गया था, साथी साथ इसके examples की बात करें, तो IBM 7094, IBM 1400 and CDS 164 कुछ examples इसके थे, और advantage and disadvantage हमने देख लिया, अब बात करते हैं, third generation computer की, तो 1964 से लेकर के 1975 तक यह काम इसने किया, third generation computer ने, तो third generation computer में अब देखिए, पहले वाले में हमने use किया था, vacuum tubes का, second में हमने use किया था, transistor का, और अब third में हम use करने लग गये थे, ICs का, यानि कि integrated circuits का, ठीक है, अब आब बोलोगे, IC क्या होता है, integrated circuit क्या होता है, तो यहाँ पे दिया हुआ है, यह इसको कभी-कभी chip भी बोला जाता है, बोलते हो न, chip, chip लगा दो, यह microchip भी बोला जाता है, तो यह एक semiconductor होते हैं, वेफर के तरह, ठीक है, semiconductor वेफर होते हैं, जस पे thousands and millions of tiny registers लगे होते हैं, या capacitors लगे होते हैं, और transistors लगे होते हैं, ठीक है, तो एक ही chip पे बहुत सारे millions of capacitors, registers and transistors लगे होते हैं, तो इसको हम कहते हैं, ICs, यानि कि integrated circuits, clear है, तो अब हम transistor के जगा पे क इसका इस्तिमाल करने लग गये थे, third generation आते हैं, IC का इस्तिमाल करने लग गये थे, यानि कि integrated circuit का इस्तिमाल करने लग गये थे, फर्स्ट IC जो है, वो invent किया गया 1961 में, पहला IC, पहला integrated circuit इसको बनाया गया 1961 में, और size जो था, इस circuit का, इस IC का, वो about one-fourth of square inch था, यानि कि एक इंच का one-fourth था, सोच सकते हैं, one-fourth of square inch, a single IC chip में contains thousands of transistor, पहले एक transistor लगाया जाता था, computer में, फिर दूसरा लगाया जाता था, मतलब इस तरीके से एक-एक करके लगाया जाता था, लेकिन, अब IC के आ जाने से क्या हुआ, एक ही, IC पे, thousands and millions of transistors लगाया जा सकते थे, तो आप सोच सकते हैं, कि size कितना कम हो गया होगा, computer का है, चलिए, computer जो है, size में काफी smaller होने लग गया, तेजी से, और more reliable होने लग गया, और less expensive होने लग गया, अगर अब examples की बात करें, third generation computer की, तो IBM 370, IBM system 360, Univac 1108, and Univac AC 9000, ये सब कुछ examples हैं, कुछ models के नाम है, जो की third generation computer के हैं, advantage की बात करें, तो smaller size हो गया था, अब more reliable हो गया था, less energy use करता था, साधी साथ better speed and calculate काफी जल्दी कर सकता था, micro से भी कम में कर सकता था, अब nanoseconds में कर सकता था, clear है, तो देखा हमने third generation, अब disadvantage देख लेते हैं, air conditioning was required, अभी भी air cooling नहीं बनी थी, ठीक है, conditioning required थी, then highly sophisticated technology required for the manufacturing of IC chips, अब IC chips के लिए, बनाने के requirement थी, यहाँ पर, अब हम बात कर लेते हैं, fourth generation computer की, जो की 1975 से लेकर की present तक है, clear है, चलिए, मतलब, अभी जो है, fourth generation भी चल रहा है, और fifth generation भी चल रहा है, तो याद रखिएगा, confused मत हो येगा, कि, अभी fourth कैसे चल रहा है, आपने तो बोला था, five generation आ चुके हैं, तो जी हाँ, fifth आ चुका है, लेकिन ऐसा नहीं कि fourth outdated हो गया है, वो भी बहुत सारे लोग उसको use कर रहे हैं, चलिए, fourth generation की बात करते हैं, 1975 से present तक अभी भी है, fourth generation computer जो है, वो start हुआ था, किस के साथ, invention of microprocessor के साथ, तो IC के बाद अब क्या आ चुका था, microprocessor आ चुका था, और ये microprocessor जो था, वो बहुत सारे ICs को contain कर सकता था, अपने आप में, तो आपने देखा, first generation में vacuum tube के use किया गया, second में transistor के use किया गया, जिसमें बहुत सारे vacuum tubes आ सकते थे, third में IC का use किया गया, जिसमें बहुत सारे transistor आ सकते थे, और fourth में, अब microprocessor आ गया, जिसमें बहुत सारे transistor आ सकते थे, तो देखिया, दिन जैसे जैसे, आगे हम बढ़ते जा रहे हैं, वैसे वैसे जो chips हैं हमारे, उसके size काफी कम होते जा रहे हैं, और इससे क्या होगा, कि computer design किया जाने लग गया, और इसने computer के size को बहुत जादा काम कर दिया, size of modern microprocessor की अगर बात करे जाएं, तो usually कितना होता है, one square inch होता है, और इसमें कितना electronic circuit आ सकता है, millions of electronic circuits, एक IC में आ सकता है, अभी, microprocessor में, example की अगर बात करें, fourth generation computer की, तो apple हो गया, उसके अलावा, ibm pc हो गया, ठीक है, तो ये fourth generation computer, apple mac and ibm pc, advantage की अगर बात करें, तो more powerful and reliable than previous generations, अभी काफी reliable है और powerful है, काफी size में small है, fast processing करता है, less power consume करता है, उसके अलावा, fan for heat discharging and thus to keep cold, इसमें अब cooling की विवस्था हो गई है, ठीक है, तरिपाठी जी, cooling की विवस्था करा दियें इसमें, उसके बाद अगर बात करें तो cheapest among all generations, जितने भी generations है, उससे काफे सस्ता है, all types of high-level language can be used in the type of computer, जितने भी language है, ठीक है, computer language, उन सब का इस्तेमाल इसमें किया गया है, अब हम बात कर लेते हैं हमारा 5th generation computer की जो की present है और beyond भी रहेगा, यानि की 6th आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है, लेकिन हम मानके चल रहे हैं कि 5th भी रहेगा तब भी, scientists जो है, वो work कर रहे हैं, scientists are working hard on 5th generation computers, ठीक है, with quiet a few breakthrough, और काफी सारे उनको breakthrough मिले हैं अभी भी, सफलता है, कुछ मिली है, और यह जो based है, वो artificial intelligence पे based है, ठीक है, AI का नाम आपने सुना होगा, Alexa, हा न, तो computer जो है, can understand spoken words and imitate human reasoning, IBM Watson computer is one example that outsmarts Harvard University students, तो देखिए, अब computer क्या कर सकता है, human को copy कर सकता है, उन्हें imitate कर सकता है, ठीक है, और एक example यहाँ पर दिया गया है, Harvard University के students ने एक computer बनाया है, IBM Watson, यह इसका एक example है, ठीक है, तो यहाँ तक हमने बात कर ली, 5th generation of computer की, I hope आपको समझ में आया होग अगर कोई query है, कोई confusion है, तो आप comment box में कर सकते हैं, वहाँ पर हम आपको reply कर सकते हैं, या फिर आप जाकर करके हम Instagram पर follow कर लीजे, Instagram की ID है हमारी, at the rate, NCA Edison, साथ साथ Facebook पर हमारा page है, NCA Edison के नाम से, तो वहाँ पर जाके आप हमें like कर सकते हैं, हैं, चलिए, अब हम बात कर ल केते हैं, computers can be classified according to the following types, based on work, अगर work के basis पर बात की जाए, ठीक है, work के basis पर बात की जाए, तो analog computer, digital computer and hybrid computer, तो analog computer क्या होता है, the analog computers are computer system that measures variations in quantities such as temperature, voltage, speed, etc, तो ऐसे computer, जो की measure करता है, variations को quantities में, voltage के quantity में, speed में, या temperature, तो उसे कहते हैं, analog computer, analog computers को हम जानते है, known to measure the data varies continuously, other examples, analog computer include, voltmeter and ammeter, तो voltmeter और ammeter जो है, वो analog computer के examples है, अब अगर digital computer की बात करें, तो digital computer system, ऐसा computer होता है, जो की, digital computers are the computer system that count things by manipulation of certain continuous members and letters through representation of binary digits, ठीक है, याद रखेगा, तो digital computers में binary digit के basis पर यह होता है, also called bits भी कहते हैं, तो bits के basis पर digital computer work करता है, ठीक है, example की अगर बात कर लें, तो digital computers हो गया, आपका desktop, personal computer, then workstation, tablet, PC, यह सारे के सारे क्या है, आपके digital computer के example है, अगर हम बात करें, hybrid computer की, तो hybrid computers जो है, यह नाम किसने suggest किया था, तो hybrid computers, the name suggests, are a good mix of analog and well digital computers, तो हमने देख लिया कि, digital computer और analog computer का जो mixture होता है, वो होता है, hybrid computers, ठीक है, hybrid computer यूज किया जाता है, scientific calculations के लिए, defense में, ठीक है, और जो भी हमारे scientific institutes है, जैसे, DRD, इस्टो अगरा, वहां पर यूज किया जाता होगा, इनका, hybrid का, अब अगर हम बात करें, based on purpose, purpose की basis पे बात करें, तो computers के कितने type है, तो, एक तो हो गया, general purpose, और एक हो गया, special purpose, तो general purpose, क्या हो गया, जैसे आपका desktop है, notebook है, smartphone है, tablets है, यह सारे general purpose के लिए, जो कि एक आम इंसान यूज कर सकता है, ठीक है, for example, writing and editing, editing के लिए, लिखने के लिए, data को manipulate करने के लिए, ठीक है, inventory को record करने के लिए, इन सब काम के लिए, जो computer का use करोगे, उसे कहेंगे, general purpose, computer, जैसे आप का desktop और tablet हो गया, उसके लावा अगर हम special purpose की बात करें, special purpose computers ऐसे होते हैं, जो specific काम करते हैं, ठीक है, एक particular problems को solve करते हैं, और इन्हे dedicated computers के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, किसके नाम से, dedicated computers के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि यह जो होते हैं, यह काफी dedicated होते हैं, towards a particular work, किसी खास काम को करने के लिए बने होते हैं, जैसे video games में जिसका इस्तिमाल किया जाता है, traffic control करने में जिसका इस्तिमाल किया जाता है, navigation system में जिसका इस्तिमाल किया जाता है, aircraft में जिसका इस्तिमाल किया जाता है, weather forecasting में, यानि कि समय को forecast करने में, satellite launch करने में, code track करने में, then oil exploration में, automotive industries में, digital watch वगरा हो गया, robot helicopter हो गया, ये सब क्या है, ये सब special purpose computer के example से, तो I hope आपको यहां तक clear हो गया होगा, आगे चलते हैं, अगर हम बात करें based on memory size and performance की, memory size और performance के बात करें, तो आपको micro computer हो गया, mini computer हो गया, और mainframe, चलिए, sorry, micro computer और mini computer हो गया, micro computer हो गया, जैसे, जो use किया जाता है, जो जिसमें use होता है, micro processor का, as a central processing unit, ठीक है, तो इसे हम कहते हैं, micro computers, और ये physically smaller होते हैं, size में, ठीक है, छोटे होते हैं, किनके मुकाबले, mainframe और mini computers के मुकाबले में, example की अगर बात करें, तो IBM PC हो गया, Apple Mac हो गया, ये सब examples आपके micro computer के, अगर हम बात करें, mini computer के, तो ये mid size के होते हैं, ठीक है, micro से थोड़े बड़े होते हैं, middle size में आते हैं, ठीक है, और, इसके examples के, अगर हम बात करें, तो हो गया, ICL Series 36 Level, Galaxy 21, Nelco 5000, ये सब mini computer के examples हैं, अब हम बात करें, mainframe की, तो mainframe computers को, big iron के नाम से भी जाना जाता है, और ये computers जो होते हैं, primarily, corporate, corporate के दौरे यूज के जाते हैं, government organizations में, यूज के जाते हैं, क्यों, क्योंकि ये highly reliable होते हैं, और काफि secured होते हैं, extensive input, output facilities में होती है, तो आपको पता ही कि organization में इसकी कितने जरुद पढ़ती है, और strict backward compatibility होती है, with older version of softwares के साथ, तो ठीक है, तो ये, हमने देखा, on the basis of, size and performance, micro, mini computer, then man frame, और उसके अलावा यहां पे है, super computer, तो super computer का इस्तेमाल कहां कहां पे होता है, तो super computer का जो इस्तेमाल होता है, वो आज कल के जो computers है, उनके लिए इस्तेमाल हो जाता है, example की अगर बात करें, तो weather forecasting के लिए और इस्तेमाल किया जाता है, super computer का, ठीक है, चलिए, परम is a series of, ये याद रखेगा, थोड़ा ये काफी useful हो सकता है, आपके examination point of view से, परम जो है, वो super computer का एक series है, ठीक है, जिसे design किया गया है, और बनाया गया है, किसके द्वारा, center for development of advanced computing, यानि की CDAC के द्वारा बनाया गया है, पूने, clear है, चलिए, the latest machine in the series is परम युवा 2, और latest machine जो इस series में जुड़ा है, वो है, परम युवा 2, चाइना का जो वास्ट तियाने 2 है, ये भी एक fastest super computer in the world है, very important, याद रखेगा, चाइनाज वास्ट तियाने 2 is the fastest super computer in the world, clear है, चलिए, अब बात कर लेते हैं, इस नहीं हम personal computers की, तो personal computers में जो हम अपने ये ये यूज करते हैं, personal computers are computers that are designed for individual user, individual user के लिए design किया जाता है, personal computer को, और ये जो computers है, वो small होते हैं, reliable होते हैं, और relatively cheaper होते हैं, clear है, सस्तिय होते हैं, okay, personal computer में क्या यूज किया जाता है, तो एक microprocessor technology यूज की जाती है, तो पुट एन इंटाइर CPU they save Marriard purposes and can be put to use the various business for working ठीक है चलिए तो किसलिए यूज कर सकते हैं हम सर्फिंग के लिए यूज कर सकते हैं गेम खेलने के लिए यूज कर सकते हैं online applications के लिए यूज कर सकते हैं घर में यूज कर सकते हैं और personal यूज कर सकते हैं इसका इस्तिमाल कर सकते हैं personal computer का types of personal computer की अगर हम बात करें तो देखिए types of personal computer कितने हैं तो सबसे पहला है tower model tower model की बात करें तो this model of professional computer referred to computer in which the power supply motherboard and other mass storage devices are stacked on top of each other in a cabinet देखिए tower जैसे की नाम से ही पता चल दाए है tower कैसा होता है लंबा होता है ऐसा उपर की तरफ होता है ठीक है तो वैसे ही इस computer में भी जो चीजे होती है जैसे power supply हो गया motherboard हो गया उसके बाद storage device हो गया तो एक के उपर एक ऐसा बनाए गया होता है ठीक है इसलिए इसका नाम है tower model then desktop model है desktop model हम सब जानते हैं इसका computer इसका मतलब क्या होता है computer जो design किया गया होता है comfortably fit हो जाता है on top of desk desk के उपर एक table के उपर वो fit हो जाता है ठीक है इसमें monitor setting होती है on the top of the computer then desktop model computers are compared to the tower model are broad and low whereas tower model computers are narrow and tall ठीक है तो desktop model broad होता है लेकिन छोटा होता है वहीं पर tower model ऊचा होता है लेकिन narrow होता है clear है तो चलिए यह दोनों में difference था notebook computer की बात करें तो also called ultra book इसको ultra book भी कहते हैं तो these are extremely popular because they are extremely light weighted and portable notebook computer कैसे होते जो काफी light weighted होते हैं इसको आप कहीं पर भी carry कर सकते हैं ठीक है because of the smaller size ठीक है typically less than six pounds are lesser than तो यह काफी सस्ते भी होते हैं तो यह इस्तेमाल होगे यह हमें पता चलिए notebook computer के बारे में अब हम बात करते हैं laptop computer के बारे में तो देखिए laptop computer की बात कर लेते हैं तो laptop are nowadays called notebook computers ठीक है laptop को notebook computers भी कहा जाता है these are small and portable you can make them sit on your lap and work on them तो आप इसे अपने गोदी में भी रखे इससे काम कर सकते हैं तो सब notebook computer से यह भी portable होते हैं और यह जादा lighter होते हैं ठीक है notebook computer से भी lighter होते हैं और यह smaller than a full-side notebook और यह उससे भी छोटे होते हैं they are lightweight because the use of small keyboards and screen compared to notebook computer notebook computer से छोटे screen होते हैं इसमें छोटे keypads होते हैं तो उसके comparison में यह काफी चोटे होते हैं काफी हलके होते हैं और काफी सस्ते भी होते हैं clear है तो यह कुछ examples हमने देख लिए उसके बाद और भी कुछ examples है इसके जैसे handheld computer I hope आप बोर नहीं हो रहे होंगे बस थोड़ा सबाकिए क्योंकि पहला चैप्टर है तो सब कुछ हमें इसमें पढ़ना है बेसिक बेसिक चीजे तो बस वही हम कवर कर रहें तो वीडियो थोड़ा लंबा हो गया है तो कोई कोई फरक नहीं पड़ता है आप लोग तो मैरा अथन देखने वाले लोगों तो इसको तो आप सहील होगे एक एक गंट जा सकते हैं यह एक्स्ट्रीम ली कविनियंट फर यूस बट्ट दू टू इसमाल साइज आफ यह कीबोर्ड अड जाते हैं लेकिन क्यूंकि इसमें काफी चोटे होते हैं और की पैड्स जो आपके हैं वह काफी चोटे होते हैं तो अभी तक इतना यूस्फुल नहीं हो पा की तो पाम टॉप देखिए हथेली है ना पाम मतलब हथेली और उसके टॉप पे इस कंप्यूटर साथ नेम सजेस्ट फिट इन यो पाम आपके पाम आपके हथेली में आ जाएंगे ऐसे इतने चोटे कंप्यूटर होते हैं तो ड्यूटी एक्स्ट्रीम ली स्मॉल साइज द दान की बोड्स फॉर इंपूर्ट एंड अनलाइक लप्टॉप दीए में अब क्या है पीडिये में कीपैड दिया नहीं पैन दे दिया है क्योंकि कीपैड लगाएगा तो वैसे ही काफी चोटे की जो जाएंगे तो इन्होंने पैन दे दिया कि यह लोग पैन से लिखो तो तो आप पैन से लिखोगे वह टाइप हो जाएगा इंकॉर्परेटिंग हैंड राइटिंग रिकागनेशन फीचर तो इसमें हैंड राइकिंग रिकागनेशन फीचर भी है अगर आप अपने आपके जगा पर कोई और लिख रहा है तो रिकागनाइज कर लेगा एंड यह पूछे नहीं जाएंगे वैसे लेकिन क्या पता कभी पूछ ले तो बस एक बार गो थू करना है आपको ठीक है स्मार्ट फोन्स की अगर बात करें तो स्मार्ट फोन्स और काी काम करते हैं और फॉन इसमाहन का पते हैं बंबहैक है要 अब बात करते हैं यूसेज ऑफ कंप्यूटर्स की क्या क्या है वैसे तो हमने पढ़ लिया लेकिन फिर से देख लेते हैं एजुकेशन के फिल्ड में बात करें तो क्लास रूम को इफेक्टी बनाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है यूद इसके बाद है in research work research करने में भी हमें मदद करता है इन फिल्ड ओफ ओफिस ओफिस में इसका इस्तिमाल किया जाता है जैसे document management हो गया then document management system then word processing desktop publishing यह सब office official use है computer का ठीक है then spreadsheet बनाने में उसके लावा office support system में इन सब में use के जा सकते हैं तो यह अलग-अलग usage है जो के office में use के जाते हैं computer चलिए अगर आप बात करें हम medicine के field में तो उसमें भी use किया जाता है इसका जैसे hospital administration हो गया उसके बाद recording medical history record करने के लिए then system को monitor करने के लिए life support system को manage करने के लिए diagnosis करने के लिए diseases का इसके लिए इस्तेमाल किया जाता है उसके अलावा हम बात करें तो defense के field में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है ठीक है तो बहुत सारे works है computers को और यह सब theoretical है तो यह सब हम से नहीं पूछेगा तो सिदा आगे बढ़ते हैं तो चलिए यहां पे आके हमारा पहला chapter fundamentals of computer complete होता है तो thank you very much guys for watching this video last तक आपने देखा अगर आप last तक आए हो तो thank you very much आपने बहुत सारे I hope आपने बहुत सारे informations gather किये होंगे इस video के माध्यम से तो बस मिलते हैं next video में अगले chapter के साथ तो अगर आप new है channel पे और ncidezone को अभी तक आपने subscribe नहीं किया है तो please do subscribe to the ncidezone like the video अगर आपको अच्छा लगा then comment करके भी बताईए लोगों के साथ share कीजे और जैसे के मैंने पहले ही बताया Instagram और Facebook पे हमारा page है तो वहाँ पे पिजा के हमें आप follow कीजे thank you very much guys मिलते हैं एक रुदे में तल देन बबाइ और टेक केर